हेलो फ्रेंड्स तो क्या हल है आप सब के मेरा नाम है एपी ओजला and welcome back to my channel अगर आप नहीं हो तो welcome मैं इस चैनल पर पोस्ट करता हूँ हर वीक दो टेक वीडियो और हर मंडे मॉर्निंग मैं आपके लिए लेक आता हूँ एक निया व्लॉग आज मैं बात करूँ एक बहुत ही महंगी और बहुत ही इंट्रस्टिंग लेप्टॉप के बारे में मैं बात कर रहा हूँ एपल के MacBook Pro 2017 एडिशन की जो की है टच बार के साथ जो सबसे पहला डिजाइन चेंज है तो एक नॉर्मल लोगो है और अगर मैं इसके डिजाइन की बात करूँ तो आपको यहां पे मि मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा पूरा का पूरा युनिबोडी डिजाइन है मैटल के साथ जो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और सारे के सारे जितने भी लैपटॉप आते है मार्किट में उससे इसको अलग करता है और बहुत ही प्रीमिम फील है इस वाले तो इसमें आपको मिलते हैं चार USB-C पोर्ट और उसके लावा एक हैटफोन जैक कोई भी इसमें आपको USB पोर्ट नहीं मिलेगा कोई भी आपको यहां पे CD ए DVD ड्राइब नहीं मिलेगा आपको अडेप्टर से काम चलाना पड़ेगा तो यह तो था यार सारा का सारा डिजा जो की मेरे हाथ जितना बड़ा है तो अब देख सकते हो पूरे हाथ जितना बड़ा मेरा इसका जो टचपड है वो है और अगर आप यहां पर देखोगे तो यह ना मैंने इसको ऊपर एक प्रोटेक्टर चढ़ा हुआ हुआ उसकी आपको यहां पर आप ऐसा लग रहा है क् अगर मैं इसको पिछले 6 महिने से यूस कर रहा हुआ इस वाले लैप्टॉप को और अगर मैं इसके बिना इसको यूस करूंगा तो काफी दिक्कत हो जाती है यहां पर मार्क्स पढ़ जाते हैं बड़ आप देख सकते हो कितना बड़ा यहां पर टचपड है मेरे स्मार्ट अगर मैं इस लैप्टॉप के स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो इसमें मिलती है मैं 16GB की रैम, 4GB का ग्राफिक्स कार्ट, 1TB की Solid State Drive हमें इसमें मिलती है और इसके अलावा हमें मिलता है 3.1 GHz का Quad Core 7 Generation Core i7 Processor बहुत ही अच्छा प्रोसेसर आपको कोई भी आप इसमें काम कर चाहिए अप सर्फिंग कर रहे हो चाहिए अप एडिटिंग कर रहे हो चाहिए कुछ भी कर रहे हो आपको बिल्कुल भी लैग नहीं मिलेगा इस वाले लैप्टॉप में स्पेसिफिक जो यह वाले जो लैप्टॉप आता है Macbook Pro यह बने प्रो यूजर्स के लिए होते हैं अब बढ़ता हूं मैं इसके डिस्प्ले की तरफ बहुत ही खुपसूरत डिस्प्ले है इस बार जो यह वाला आपको डिस्प्ले मिलेगा यह है रेटीना डिस्प्ले जो क अब सपोर्ट करता है wider P3 gamut को 500 nits का brightness का ratio है तो जो resolution इसके screen का वो बहुत ही अच्छा है आप अगर बाहर भी काम कर रहे हो पे खुले में तो आपको brightness सेट करने की बिलकुल भी जरुरत नहीं पड़ेगी इस वाले laptop में अब अगर मैं हूं यहां पर कीबोड पर यहां पर मि जिसका यूस्टोने में तोड़ा सा टाइम लगता है बट अब मुझे अच्छे में हो गया इस वाले laptop को यूस करते हो और अब यह वाला कीबोड मुझे बहुत जादा पसंद जो नॉर्मल वैसे एक मेरे पास डल का laptop जो की टॉस्क्रीन वाला है आई 7 वो भी है और i7 यह जमीन असमान का अंतर यह दोनों में और मैं इस वाले कीबोड चाहे डिस्प्ले कहलो यह वाला तो मुझे लैप्टॉप बहुत ही जादा पसंद है अब लोग कहेंगे तीन लाग का laptop है यह पसंद क्यों नहीं होगा तीन लाग की बात निया प्रो यूसर के लिए बना है त अगर आप उसको फुल-on मलब पूरा स्पैक उसके टॉपन लेते हो तो चौदा हजार डॉलर का पड़ेगा तो अप्रॉक्सिमेट दस लाग का तो आप इन चीजों पर पैसे की बात नहीं कर सकते क्योंकि यह जो चीजें प्रो यूजर्स के लिए बनी है जो प्रो यूज अगर आप इस पर हाट टिका के भी काम करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगे और एक ही बार में आप पॉइंटर को एक स्क्रीन के साइट से दूसरे साइट तक ले जा सकते हो और यहां पर आपको मिलेगा प्रेशर सेंस्टिव है यह वाला जो टच पैड है एक क्लिक करो करोगे तो डबल क्लिक है यहां पर करोगे तो क्लिक यहां पर माउस वाला पंगा नहीं कि यहां पर क्लिक करो यहां पर राइट क्लिक है ऐसा कुछ नहीं कहीं पर भी डबल क्लिक तो डबल हो गया तीन करोगे तो भी पिंच बगार सब कुछ यहीं से होगा आपके इस वाल तो क्या है तच्छ बार? 1085 x 30 resolution वाला OLED स्क्रीन जहां पर आपको मिलेंगे बहुत सारे बटन पर कौन सी अप्लिकेशन यूज कर रहे हो तो अभी आपको मैं दिखा हूँगा यहां पर दिख जाएगी आप इसको एक्स्टेंड भी कर सकते हो उसके लावा अगर आप वेब में हो अभी एक बार मैं वेब आपको खोल के दिखाता हूँ तो मानली जा मैंने वेब खोल लिया तो बस मुझे यहां पर क्लिक करना है और मेरी एप्लिकेशन यहां पर देख सकते हैं अपल की साइट कुल गी है तो इससाब से जिस भी आप अप्लिकेशन में होगे उसके साब से यहां पर बटन साजाएंगे फंक्शन की जिनको हम बो आपको बस इसको दबाना है यही से आप पेमेंट कर सकते हो यहां से अपने लैप्लिकेशन में हो बहुत ही यूसफुल है तच बार मैं आपको दिखाता हूँ सफारी में अभी मैं सफारी उसकर हो तो आप यहां पर देख रहो आपको टैप दिख जाएंगे बस मुझे यह इसको सफारी को करता हूँ और अगर आप फोटोस में इसको यूस करें तो आप कितना इसली फोटोस को यहां पर सकते हो तो यह बहुत ही बेनिफिशल है डिपेंड करता है कौन सी एप्लिकेशन में उसके साब से यहां पे जो फ़ुशन हो चेंज होते रहते हैं इस तच ब पहले पहले यार जब यहाला लैपटॉप आयता तो सब कह रहे थे बस यह जो चीज यहां पर टचबार लगाई यह गिमेक है बट गिमेक नहीं है यार मैं खुद एक प्रो यूजर हूं मैं बहुत जादा एडिटिंग करता हूं वीडियो की फोटो एडिट करता हूं तो मैं बस आप यहां से क्लिक करो और आपकी फाइल अपर चले जाएगी तो डिपेंड करता है कॉंसी अप्लिकेशन मैं इसे यूस कर रहे हूं गिमिक बिल्कुल भी नहीं है बहुत ही यूसफुल टूल है तचबार इस लैपटॉप के बारे में जो स्पेशल चीज है जो इसको बनाती है वो है इसका टच बार तो लैपटॉप मैंने आपको दिखाया आपने देखा इसमें यूस्बी सी पोर्स हैं चार्चा कोई भी इसमें आपको नॉर्मल वाला पोर नहीं मिलेगा ना यूस्बी पोर्ट है ना इसमें आपको डीविड ड्राइव मिलेगी तीन लैपटॉप पहुंच जाएगा तो आप पूछोगे कि यार ये वाला लैपटॉप तीन लाग का वर्थ है मैं कहूंगा नहीं एवरेज बंदों के लिए बिलकुल ये वाला लैपटॉप अगर आप एक प्रो यूजर आप बहुत जादा काम करते हो जैसे कि मेरा काम है मैं फिर से अड़ेप्टर लो क्योंकि इतने सारे अड़ेप्टर सो जाता है कैरी करना बहुत मुश्किल हो जाता है बर अगर मैं इस लैपटॉप की बात करूँ तो प्रो यूजर के लिए बना है जितने भी आप बड़े यूटुबर्स देखोगे सब के सब इस लैपटॉप को यूजर कर रहा है मैं भी इस लैपटॉप को यूजर कर रहा हूं बहुत अच्छा लैपटॉप है आपको बिल्कुल भी हैंग होने का तो मतलब भी नी उठता कोई अवाज निया बहुत ही साइलें लैपटॉप है अगर आप Windows यूजर करते तो आपको पता है कितने ज्य ज्यादा हैंग होते हैं बड़ी एप्लिकेशन अगर आप चला रहे हो अडोबी प्रीमेर पर काम कर रहे हो तो आपको पता है कितना ज्यादा साउंड होता है रेंडर करने में कितना ज्यादा टाइम लगता है इसमें वह सब बिलकुल नहीं मिलेगा आई 7 प्रोसेसर है 3.1 GHz का क्वार्ट कोर तो आप परफॉरमेंस खोदी अंदाजा लगा सकते हो रेडियन प्रो 530 विद 4GB ऑफ ग्राफिक्स मेमरी तो ग्राफिक्स के लिए 6GB 16GB की रैंप बहुत ही तगड़ा प्रोसेसर है अगर आप प्रो यूजर हो तो मैं रिकमेंड करूंग आपको ये वा बात करूं तो Mac बहुत जादा सुपीरियर है यार Windows के मुकाबले में बहुत जादा फास्त है कोई यहां पर लैग नहीं मिलेगा Windows का यार मैं सबसे प्रीमियम जो डेल का आता है वो भी आगा स्पास है मेरे पास वो भी है वो भी इतना अच्छे से काम नहीं करता मैं इस वा लाइक करना बिल्कुल मत बूलना शेयर करना कमेंट करना इस वीडियो पर जितना जादा कमेंट करोगा आपको पता गिववे चल रहा है आपके चांसे उतने जादा बूस्ट होंगे एक Xbox One X को जीतने के मैं आउंस करूंगा विनर अपने गिववे का जब मेरे हो जाएंग तो बने रही है मेरे साथ अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाबाए